सबसे पहले तो आप इस पार्क को देखिए जो दिख भी नहीं रहा है। यहाँ एक बास्केटबॉल कोर्ट होता है जब यहाँ रोशनी होती है, जो अभी बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। सिर्फ ये सफ़ेद पट्टी दिख रही है जो इसकी बाउंड्री है। मतलब रिसोर्सेज की इतनी कमी है कि कैमरा क्वालिटी ज़बरदस्त पुअर है। आज मेरी कोशिश थी कि मैं एक वीडियो बनाऊं अपने Twelfth Fail Judicial चैनल के लिए, और जो स्टूडेंट्स R.J.S की मतलब तैयारी में जुटे हुए हैं उनका हौसला बढ़ाने के लिए, या किसी भी रूप से किसी की भी मदद हो सके, या तो इसलिए एक वीडियो बनाना चाहता था। लेकिन फिर यहाँ पे मैं आया और सबसे पहले मेरी कोशिश यही थी कि मैं लैपटॉप कैमरा से ट्राई करूँ। मेरे को पता था क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी, लेकिन फिर भी मैं यही कोशिश करना चाहता था। और मैं साथ में अपना खाना भी ले आया हूँ, यहीं खाना खाया जाएगा आज। और इस वक्त यहाँ समय हो चुका है, एक सेकंड, ग्यारह पचपन, मतलब बारह बजने में सिर्फ पाँच मिनट बाकी है। और भारत में समय होगा इससे ढाई घंटे कम और दिन रात का अंतर, तो करीब करीब साढ़े नौ के आसपास वक्त हो गया होगा वहाँ। तो आज की इस वीडियो में मैं जो बातें करना चाह रहा था, हालांकि अभी तो वो सब थोड़ा समय है, R.J.S के एग्ज़ाम के फॉर्म्स निकले हैं और बाकी कोई इतना ख़ास भी नहीं है मेरे पास बताने के लिए, क्योंकि मैंने अभी कोई इंटरव्यू या कोई मेंस एग्ज़ाम R.J.S का इस तरीके से क्लियर नहीं किया है कि मैं आपको बता सकूं एग्जैक्टली जो चीज़ें हैं। लेकिन जितना सफ़र मैंने तय किया है, जो पिछला R.J.S का एग्ज़ाम हुआ था उसमें मतलब प्रीलिमिनरी क्लियर हो गया था मेरा किसी तरीके से, मैं कोई ज़्यादा दावे भी नहीं करता। और मतलब क्योंकि मेरी जितनी भी पढ़ाई रही है, मैंने ज़्यादा पढ़ाई की ही नहीं है। मतलब जितना भी मेरा स्कूल एजुकेशन था या उसके बाद का कॉलेज में भी, कॉलेज में भी जस्ट एक एवरेज सी मैंने परसेंटेज स्कोर की है। सिक्सटी परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा मेरी डिग्री बनी है, मतलब यूनिवर्सिटी की, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था मैं। और इस वीडियो से आप ऑफेंड मत होना, क्योंकि मेरे पास है नहीं कोई ज़्यादा क्वालिटी अच्छी, कोई चीज़ें नहीं है ज़्यादा दिखाने के लिए। कोशिश करता मैं उस तरफ भी आपको पार्क के दिखाता, लेकिन अभी रोशनी नहीं है। मेरे को उम्मीद थी, जैसे अभी ये लाइट्स तो हैं, जैसे सामने अपने इस बास्केटबॉल कोर्ट की लाइट होनी चाहिए थी ऑन, लेकिन अभी रात को नहीं की इन्हें किसी कारण से, पता नहीं मुझे। हाँ तो R.J.S से रिलेटेड जो मैं बात कर रहा हूँ कि दो महीने का समय तो बिल्कुल है आपके पास। ये ढाई महीने, तीन महीने भी हो सकता है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कोरोना की थर्ड वेव के ऊपर जो इंडिया में अभी मतलब किसी भी वक्त आ सकती है या कुछ केसेस अभी आ भी रहे हैं। तो उसके अकॉर्डिंग दो महीने की पूरी पूरी तैयारी है, क्योंकि मैंने जो R.J.S की तैयारी की थी वो दो महीने में ही तैयारी की थी और इसी के अकॉर्डिंग मेरे सौ में से याद नहीं मेरे को एग्जैक्टली सत्तर या सेवेंटी वन या सेवेंटी टू ऐसे कुछ मार्क्स आए थे मेरे। तो जिसमें से क्या होता है, सौ में से तीस नंबर की तो आपकी हिंदी इंग्लिश होती है और हिंदी इंग्लिश ग्रामर ही आता है सौ में से तीस नंबर का। बाकी आपका जो भी है मतलब लॉ से रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं, उसके लिए मैंने ना वीडियो बनाई हुई है। इस बार दो तीन सब्जेक्ट एक्स्ट्रा आए हैं जो मुझे पता चला है। उसका भी मतलब अगर ज़रूरत अगर आप लोग कहोगे तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन डाल सकता हूँ, लेकिन आप लोग भी मतलब अपडेटेड तो हैं इस चीज़ पे और ख़ुद भी R.J.S की साइट विज़िट करके या नोटिफिकेशन पढ़ के बड़े अच्छे तरीके से आप पता लगा सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा बड़ा करने का मकसद मेरा नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ, जैसे आ, कई बार ना सिचुएशन अपने हाथ में नहीं होती, सब फैसले हम अपने अकॉर्डिंगली नहीं ले सकते। मैं भी R.J.S मतलब एस्पायरेंट था, मतलब R.J.S के लिए तो मैं किसी भी स्टेट के एग्ज़ाम नहीं देना चाहता था, मैं सिर्फ R.J.S के देना चाहता था, क्योंकि ये हर साल एग्ज़ाम ले रहे हैं, इतनी शिद्दत से लगे हुए हैं, अच्छी पोस्ट निकालते हैं, नंबर ऑफ़ वैकेंसी भी ज़्यादा होती है और जो इनका टाइम लिमिट होती है, मतलब जो डेडलाइन ये सेट करते हैं उसके अंदर अंदर परफॉर्म करने की भी कोशिश करते हैं, जैसे एग्ज़ाम हो गया या रिज़ल्ट जल्दी आना है, ये सारी चीज़ें। और बाकी मेंस एग्ज़ाम का भी जो पैटर्न है, जैसे बाकी स्टेट्स में जीके का भी होता है, इंक्लूड करते हैं सिलेबस में, ये नहीं करते हैं। तो ये काफ़ी चीज़ें मतलब हाईलाइट हैं इसकी R.J.S की, अगर कोई करता है तो मतलब तैयारी इस रूप से। और बाकी मैं तो मतलब इतना हक भी नहीं है वैसे तो मुझे आ, कि मतलब मैं माफ़ी मांग लूँ आपसे, बस ये तो आपका ही देखना कि आपका दिल कितना बड़ा है, क्योंकि इस चैनल पे मैंने कई बार दावे किए हैं मैं तैयारी करवाऊंगा, कोशिश करूंगा ऐसे वैसे, लेकिन हालातों की वजह से नहीं करवा पाता, मतलब सिचुएशन चेंज हो जाती है। अभी फ़िलहाल तो मैप ही चेंज हो गया मेरा। चलो कोई बात नहीं, जितना मेरे से बन पाएगा या कोई भी आप रिक्वेस्ट करोगे कि जो भी जिस किसी भी रूप में अगर मदद हो सकती है। जैसे अभी मेरे एक कमेंट आया था वीडियो पे, आ, कल ही आया था शायद कि आ, हिंदी की कौन सी किताब पढ़नी है। वो हिंदी की प्लेलिस्ट में ना शायद मैंने स्क्रीनशॉट डाला हुआ है उस किताब का, R.J.S ही लिखा हुआ है उस पर, और मतलब राइटर का नाम मेरे को एग्जैक्टली अभी ध्यान नहीं है, लेकिन फिर मैं कोशिश करूँगा बताने की, या आप एक बार जाके जस्ट प्लेलिस्ट चेक कर लेना हिंदी वाली। उसके बाद मतलब एक छोटी सी किताब है हिंदी की, ग्रामर ग्रामर दी गई है, और आपका मतलब आ, जल्दी हो सकता है पोर्शन हिंदी का और पंद्रह मार्क्स की है। और जिस स्टूडेंट की हिंदी मज़बूत है, उसको हिंदी में फ़ायदा होगा। जिसकी इंग्लिश मज़बूत है वो आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं, क्योंकि इंग्लिश आपके स्कोर को इम्प्रूव करेगी। जो भी मतलब जिसकी लैंग्वेज, जो स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज होगी ना, उसी पे खेलना। क्योंकि मेरा जो बुरा हाल हुआ, मेरे मेंस एग्ज़ाम में कुछ मार्क्स कम रह गए। वो मार्क्स कम रहने का क्या कारण था कि मेरी लैंग्वेज में बुरी हालत है और हिंदी में तो ख़ास तौर पे। तो हिंदी में जो एग्ज़ाम था, हिंदी के एग्ज़ाम में इसको देखता हूँ, पता नहीं अभी कोई और भी नहीं है मेरी मदद करने के लिए, तो इसीलिए कैमरा भी मैं खुद ही सेटिंग कर रहा हूँ, इसका अभी एग्जैक्टली पता भी नहीं कैसा पिक्चर आ रहा होगा। चलो जो भी है। तो इसका क्या सीन है, हिंदी में मेरे पचास में से ग्यारह मार्क्स आए मेंस में। अगर हिंदी का मेरा स्कोर ट्वेंटी फाइव या थर्टी के आसपास हो जाता तो मेरा मेंस क्रैक भी हो जाता, मतलब मेंस में इतनी कोई बड़ी बात भी नहीं है। बाकी मैंने कोई केस प्रिपेयर नहीं किया प्रीलिमिनरी के लिए, तो करना ही क्या था, एक सिंगल केस भी प्रिपेयर नहीं किया मैंने, मेंस के लिए भी कोई केस प्रिपेयर नहीं किया। और आपको मैं यही चीज़ें कह रहा हूँ कि कम पोर्शन कर लो लेकिन अच्छे से कर लो। अगर आपको केसेस नहीं करने हैं तो आप बिना केसेस प्रिपेयर किए R.J.S निकाल सकते हो, गारंटेड बात है। ऐसा कुछ नहीं है कि आप हर जगह ट्राई करो और कुछ भी हासिल ना कर पाओ। इसलिए मैं आपको यही कहना चाहता हूँ, कोशिश कम करो। जैसे आप क्या करोगे, सेक्शन अच्छे से पढ़ना पड़ेगा आपको। एग्ज़ाम देने से पहले आठ दस बार बेयर एक्ट कम्प्लीटली पढ़ने पड़ेंगे सारे सारे। उसके बाद जो एक्सेप्शंस हैं, इलस्ट्रेशंस हैं, जो उसके मतलब चैप्टर, कितने चैप्टर हैं, कितने नाम हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, सेक्शन नंबर वगैरह, ये चीज़ें आप नहीं छोड़ सकते हो, ये आपको करना ही पड़ेगा। और उसके बाद भी आप अगर और चीज़ें देखें, अभी देखो हम कुछ विजिटर्स मिल रहे हैं हमको यहाँ, कुछ भाई रात को साइकिलिंग करने आए हुए हैं। और ये देखो अभी <laughs> अभी have some visitors है, सो it's even good. तो इस तरीके से आप आ, मतलब अच्छे से प्रिपेयर करें अपने लिए जो भी है। और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि अगर जितने भी सब्सक्राइबर हैं इस चैनल के, वैसे तो इतने सब्सक्राइबर हैं, मतलब इतना प्यार दिया आप लोगों ने उम्मीद से भी ज़्यादा। आज मैंने देखे थे शायद नाइन एट वन, नौ सौ इक्यासी सब्सक्राइबर हो गए हैं, बताओ इतना प्यार। और अगर किसी भी स्टूडेंट का, भाई का या किसी का भी साथी का निकलता है एग्ज़ाम, तो मैं कोशिश करूँगा, क्योंकि शायद हज़ार सब्सक्राइबर के बाद ना लाइव हो सकते हैं इस चैनल से, तो उसके बाद आप क्या मतलब कुछ इंटरव्यू सेशन टाइप तो नहीं, लेकिन फिर भी हम बात कर सकते हैं ताकि किसी और की मदद हो जाए किसी भी बहाने से।
तो अच्छा होगा वो भी, अगर आपका प्री क्लियर होता है या नहीं होता है, किसी की अगर वैसे भी इच्छा है कि आप आके चैनल पे बात करना चाहते हैं तो मतलब मोस्ट welcome है उसके लिए। लेकिन ये कनेक्टिविटी और वो देखना होगा अपने को कि मतलब लाइव स्ट्रीम करने लायक हो जाए हम, उसके लिए कुछ सब्सक्राइबर काउंट होता है, वो तो चलो आपके ऊपर है, वो तो देखो जो भी है, क्योंकि मैंने आज तक भी नहीं कहा आपको कभी भी सब्सक्राइबर, क्योंकि मैं पर्सनली खुद ऑफेंड होता हूँ। कई बार मैंने यूट्यूब चैनल्स देखे हैं वो ज़्यादा ही मतलब आ, आ, मतलब सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो ऐसे कर, लेकिन अपना यही रिकॉर्ड है, जितनी भी वीडियो चैनल पे आई है एक बार भी नहीं कहा आपा ने सब्सक्राइबर के लिए, और आपका इतना प्यार है कि बिना मेरे कहे आपने इतने सब्सक्राइबर कर दिए, तो वो बहुत अच्छी चीज़ है, उसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार भी हूँ और ताउम्र रहूँगा। बाकी तो मैं यूँ ही कहना चाहूँगा, अगर किसी भी स्टूडेंट को आके चैनल पे बात करनी है या किसी को लगता है कि उसके पास कुछ ऐसा मटेरियल है जो चैनल पे पोस्ट करना चाहिए वीडियो से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से, तो आप ज़रूर बताएं। और अगर प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम निकालता है कोई भी सब्सक्राइबर तो भाई मेरे दिल को बहुत खुशी होगी पर्सनली, आपको तो होगी नो डाउट क्योंकि आप एप्लीकेंट हो, कैंडिडेट हो, आपने एग्ज़ाम देना है, लेकिन मेरे दिल को बहुत खुशी होगी। तो इसीलिए इस वीडियो को मैं यहीं रोकता हूँ क्योंकि थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हो सकता है, बच्चे खेल भी रहे आपस में यहाँ। और तो बाकी फिर आपसे मिलते रहेंगे इस चैनल पे। किसी को कुछ कहना हो, कुछ जज्बात ज़ाहिर करने हो तो नोट मतलब बिना किसी आ, बिना कुछ मतलब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, या इस चैनल पे आप बिल्कुल फ्रैंक रह सकते हो। जो भी आपको लगता है सही गलत, आपको लगता है कि इससे कोई हेल्प नहीं हो रही तो भी आप मुझे बता सकते हो, या जो भी चीज़ है अपने जज्बात ज़ाहिर करो। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस वीडियो को बंद करता हूँ और मिलते हैं अगली वीडियो में। और अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बता सकते हैं। ठीक है, बाय, अलविदा। और अब मैं खाना शुरू करता हूँ, देख लेते हैं कुछ लैपटॉप में भी कुछ चला लेते हैं गाने गुने। चलो ठीक है भाई, अलविदा, फिर मिलते हैं।